Mangala Vidya Mandir के सभी छात्रों को अपनी हिंदी की शिक्षिका शालिनी का नमस्कार। तो बच्चों, पिछले वीडियो में हमने क्या सीखा था? हमने सीखा था व्याकरण में संज्ञा। तो बच्चों, आज हम क्या सीखने जा रहे हैं, मैं आपको क्या सिखाने वाली हूँ, उसे कहते हैं सर्वनाम। तो बच्चों, सर्वनाम की परिभाषा और उदाहरण ये मैं आज आपको बताऊंगी। आइए सीखते हैं। सर्वनाम किसे कहते हैं, उदाहरण दीजिए। तो बच्चों, जो शब्द संज्ञा शब्दों के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं। किसे कहते हैं सर्वनाम? जो शब्द संज्ञा शब्दों के स्थान पर, मतलब कि जो संज्ञा शब्द है उसको हटाकर हम उसके स्थान पर जिन प्रयोग, जिन शब्दों का प्रयोग करते हैं उनको सर्वनाम कहा जाता है। उदाहरण है मैं, आप, तुम, हम, वह, उसका, उसकी आदि। अब जैसे कि देखिए बच्चों, यहाँ मैं आपको सिखाती हूँ संज्ञा का उदाहरण। संज्ञा का एक उदाहरण मैंने यहाँ पे दिया है कि मोहन चौथी कक्षा में पढ़ता है। मोहन मतलब संज्ञा शब्द। मोहन कौन है? एक व्यक्ति है, एक लड़का है। तो क्या हुआ? संज्ञा। तो मोहन चौथी कक्षा में पढ़ता है, तो इसमें संज्ञा शब्द है मोहन। अब हम नीचे देखेंगे सर्वनाम का उदाहरण। अब हमने संज्ञा की जगह सर्वनाम का प्रयोग करना है, मतलब संज्ञा को हटाकर सर्वनाम का प्रयोग करना है। वो हम कैसे करेंगे? वह बुद्धिमान छात्र है। ऊपर देखिए क्या लिखा है, मोहन चौथी कक्षा में पढ़ता है। तो मोहन संज्ञा को हमने हटाकर क्या लिखा, बार बार हमें मोहन शब्द का प्रयोग ना करना पड़े, संज्ञा शब्द का प्रयोग ना करना पड़े, इसीलिए हम सर्वनाम शब्दों का प्रयोग करते हैं, सर्वनाम लगाते हैं। तो हमने यहाँ पर मोहन को मतलब संज्ञा को हटाकर सर्वनाम लगाया, वह। वह बुद्धिमान छात्र है। कौन बुद्धिमान है? मोहन। मोहन को हटा के सर्वनाम लगा दिया वह। मोहन चौथी कक्षा में पढ़ता है, वह बुद्धिमान छात्र है। अब हम नीचे यहाँ लिखा है हमने उसकी हिंदी में रुचि है। हम ऐसा भी लिख सकते थे कि मोहन की हिंदी में रुचि है, मोहन बुद्धिमान छात्र है, मोहन की हिंदी में रुचि है, उस मोहन के पिताजी पुलिस में हैं, पर हमने बार बार मोहन शब्द को अगर हम प्रयोग करेंगे तो वो अच्छा नहीं लगेगा। वो पढ़ने में, बोलने में और सुनने में अच्छा नहीं लगेगा। तो हम इसीलिए सर्वनाम का प्रयोग करके उसको अच्छा मतलब लगे लिखने में, बोलने में और सुनने में, इसीलिए हम सर्वनाम का प्रयोग करते हैं। तो हमने यहाँ पे प्रयोग कैसे किया? वह बुद्धिमान छात्र है, उसकी हिंदी में रुचि है, उसके पिताजी पुलिस में हैं। तो ये रहे हमारे संज्ञा के स्थान पर सर्वनाम शब्दों को प्रयोग करने के उदाहरण। बच्चों, मैं एक बार फिर से आपको बताती हूँ सर्वनाम की परिभाषा क्या है। जो शब्द संज्ञा शब्दों के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं। उदाहरण है मैं, आप, तुम, हम, वह, उसका, उसकी आदि। तो बच्चों, अब आप इसको ध्यान से पढ़ना, समझना, याद करना, लर्न करना और उसके बाद इसका अभ्यास अपनी उत्तर पुस्तिका में करना, जिसके लिए मैं आपको कुछ अभ्यास कार्य देने जा रही हूँ जो कि इस प्रकार से है। अब बच्चों ध्यान से देखिए, अभ्यास कार्य क्या है। पहला प्रश्न है, सर्वनाम किसे कहते हैं? दूसरा प्रश्न है, सर्वनाम के उदाहरण लिखिए। तीसरा प्रश्न है, नीचे दिए वाक्यों में सर्वनाम शब्दों पर गोला लगाइए, मतलब एनसर्कल कीजिए, राउंड सर्कल लगाइए, राउंड कीजिए। क्या है? तुम कहाँ जा रहे हो? इसमें सर्वनाम शब्द जो आपको है उसके ऊपर आपने उसको सर्कल करना है। उसकी एक मित्र थी, वह तीसरी कक्षा में पढ़ता है। मैं कुछ लिख रही हूँ, आप खाना खा लीजिए। उसका घर अच्छा है। तो बच्चों, यहाँ पे आपको कुछ वाक्य दिए गए हैं। इन वाक्यों में आपने सर्वनाम शब्दों पर को चुनकर, सही सर्वनाम शब्द को चुनकर उस पर गोला लगाना है। ये सब आप लिखिए अपनी उत्तर पुस्तिका में, ध्यान से लर्न करके, याद करके, फिर मैं उसका करेक्शन करूँगी। आप मुझे व्हाट्सएप पे भेजिए। धन्यवाद।